आज ही डाउटनट ऐप डाउनलोड करें। डाउटनट पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो एवरीवन, यहाँ पे हमें क्वेश्चन दिया गया है, DNA अणु का द्विगुणन किस प्रकार होता है, वर्णन कीजिए। तो DNA के द्वारा अपने समान नया DNA बनाने की प्रक्रिया को DNA प्रतिकृति कहते हैं। जब DNA क्या करता है, अपने समान नया प्रतिकृति को बनाता है या अपने समान एक नया DNA बनाता है, तो उस क्रिया को क्या कहते हैं, DNA प्रतिकृति। क्या कहते हैं, DNA प्रतिकृति कहते हैं। DNA की प्रतिकृति क्या है, निम्न चरणों में पूर्ण होती है। तो इसके कुछ चरण होते हैं जिनमें क्या होती है, DNA की प्रतिक्रिया पूर्ण होती है। पहला होता है यहाँ पे पराकुंडल या पराकुंडलन का खोलना। जो पराकुंडलन होते हैं DNA में, उनका खुलना। तो इसमें क्या होता है कि DNA कुंडली में पाए जाने वाले पराकुंडल को टोपोआइसोमरेज के द्वारा क्या किया जाता है, अकुंडलित किया जाता है। जो DNA क्या होते हैं, कुंडली में पाए जाते हैं। क्या होते हैं, DNA जो कुंडली में पाए जाते हैं, उनका पराकुंडलन ट्रोपोआइसोमरेज के द्वारा अकुंडलित किया जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, ट्रोपोआइसोमरेज होता है। ट्रोपोआइसोमरेज नामक एंजाइम जो क्या करता है, उसको अकुंडलित कर देता है। ट्रोपोआइसोमरेज के द्वारा क्या किया जाता है, DNA को अकुंडलित किया जाता है। अकुंडलित ट्रोपोआइसोमरेज एंजाइम में DNA रज्जुक काटने तथा उनको पुनः जोड़ने की क्षमता होती है। तो टोपोआइसोमरेज में क्या होता है, जो एंजाइम होता है ये ट्रोपोआइसोमरेज, इसमें DNA रज्जुक या जिनको हम DNA स्ट्रैंड भी कहते हैं, क्या कहते हैं, DNA स्ट्रैंड, इनको काटने और जोड़ने की क्या होती है, क्षमता होती है। काटने की क्षमता किसके द्वारा होती है, न्यूक्लियस के द्वारा। न्यूक्लियस होता है जो क्या करता है, काटने की क्षमता, और लाइगेज के द्वारा क्या होता है, उसको पुनः जोड़ा जाता है। लाइगेज के द्वारा क्या होता है, उन खंडों को पुनः जोड़ा जाता है। तो इस ट्रोपोआइसोमरेज में क्या होती है, वो क्षमता होती है जो कि रज्जुक को क्या कर सके, पहले तो काट सके और उसके बाद क्या कर सके, पुनः जोड़ सके। ट्रोपोआइसोमरेज यहाँ पे क्या होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। तो यहाँ पर क्या होते हैं, ट्रोपोआइसोमरेज दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है ट्रोपोआइसोमरेज वन ट्रोपोआइसोमरेज वन या एक, और दूसरा होता है ट्रोपोआइसोमरेज दो। ठीक है, ट्रोपोआइसोमरेज दो को ई कोलाई में डीएनए गायरेज भी कहते हैं। ये जो ट्रोपोआइसोमरेज दो होता है, इसको जो ई कोलाई होता है बैक्टीरिया, इसमें क्या कहते हैं? डीएनए गायरेज, डीएनए गायरेज के नाम से जाना जाता है। किसमें? ई कोलाई में। अब इसमें जो दूसरा होता है चरण, ये क्या होता है? फॉस्फोरिलीकरण। क्या होता है? फॉस्फोरिलीकरण। फॉस्फोरिलीकरण। अब इस फॉस्फोरिलीकरण में क्या होता है? जो फॉस्फोरस होता है या डीएनए के संश्लेषण में काम आने वाले न्यूक्लियोटाइड में केवल एक ही फॉस्फेट समूह जुड़ा होने के कारण मोनोफॉस्फेट के रूप में होता है। तो डीएनए के संश्लेषण में काम आने वाले जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं, क्या होते हैं? जो न्यूक्लियोटाइड्स, ये न्यूक्लियोटाइड्स क्या करते हैं? इन न्यूक्लियोटाइड्स में केवल एक ही फॉस्फेट समूह जुड़ा होने के कारण क्या होता है ये, इसमें क्या होता है? केवल एक ही फॉस्फेट समूह रहता है, तो इसलिए इसे क्या कहते हैं? मोनोफॉस्फेट, मोनोफॉस्फेट होता है। डीएनए के सभी चार प्रकार के मोनोफो, मोनोफॉस्फेट एटीपी से दो दो अणु फॉस्फेट को लेकर ट्राइफॉस्फेट बनाते हैं। तो डीएनए के सभी चार प्रकार के मोनोफॉस्फेट एटीपी से क्या करते हैं? दो दो अणु फॉस्फेट को लेकर ट्राइफॉस्फेट बनाते हैं। तो दो दो अणु क्या करते हैं? लेकर ट्राइफॉस्फेट बनाते हैं। यहाँ पे ट्राइफॉस्फेट बनाते हैं। कौन बनाते हैं? डीएनए के चार प्रकार के मोनोफो मोनोफॉस्फेट। तो ये क्या करते हैं? एटीपी से क्या करते हैं? दो दो अणु लेते हैं किस चीज़ के? फॉस्फेट के। और फॉस्फेट के दो दो अणु लेकर क्या बना देते हैं? यहाँ पे ट्राइफॉस्फेट बना देते हैं। इसे फॉस्फोरिलीकरण कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? ट्राइफॉस्फेट बनने की क्रिया को फॉस्फोरिलीकरण। यह प्रक्रिया फॉस्फोराइलेज एंजाइम की उपस्थिति में होती है। तो यहाँ पे जो एंजाइम होता है फॉस्फोराइलेज, फॉस्फोराइलेज, तो इस फॉस्फोराइलेज की स्थिति उपस्थिति में क्या होता है? ये फॉस्फोरिलीकरण होता है। इससे चार प्रकार के डीएनटीपी बनते हैं। तो इससे क्या बनते हैं? चार प्रकार के डीएनटीपी, जिन्हें क्या कहते हैं? Deoxy nucleotide triphosphate. Deoxy nucleotide triphosphate बनते हैं चार प्रकार के, जिनको डीएनटीपी कहते हैं, डीऑक्सी Deoxy nucleotide triphosphate, nucleotide और ट्राइफॉस्फेट। तो इससे जो है, जो चार प्रकार के डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट बनते हैं कौन कौन से? ये बनते हैं D A T P, D G T P, D C T P और डी टी टी पी, और चौथा क्या होता है? डी टी टी पी। तो यहाँ पर ये क्या होता है? Deoxy oxy adenosine triphosphate, deoxy adenosine. तो यहाँ पर ये क्या होगा? एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये होगा डीऑक्सी ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये क्या होगा? ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये होगा साइटोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये क्या होगा? साइटोसिन ट्राइफॉस्फेट, ये होगा डीऑक्सी थाइमिडीन ट्राइफॉस्फेट, ये होगा थाइमिडीन या डीऑक्सी थाइमिडीन ट्राइफॉस्फेट। अब यहाँ क्या होता है? तीसरा चरण आरंभ आरंभन स्थल होता है। तीसरा चरण क्या होता है? आरंभन स्थल। तो इस आरंभन स्थल में क्या होता है कि डीएनए प्रतिकृति की क्रिया डीएनए के कुछ विशेष स्थानों से शुरू होती है। जो डीएनए प्रतिकृति की क्रिया होती है, क्या होती है? डीएनए प्रतिकृति की क्रिया ये क्या होती है? कुछ विशिष्ट स्थानों से शुरू होती है। मतलब यहाँ ये होता है कि कहीं से भी डीएनए आरंभ की, मतलब डीएनए का आरंभन नहीं हो सकता। ये क्या होती है? कुछ विशिष्ट स्थानों से आरंभ होती है, जिन्हें क्या कहते हैं हम? आरंभन स्थल या समारंभन स्थल कहते हैं, या क्या कहते हैं? द्विगुणन मूल। द्विगुणन मूल इसलिए कहते हैं क्योंकि वहां से क्या होता है? डीएनए की दूर, दूसरा या दूसरा स्ट्रैंड बनाया जाता है। एक ही शब्द का हिंदी में अलग अलग अनुवाद किया जाता है, इसलिए क्या होता है, यहाँ पे हमें इंग्लिश शब्दों का भी प्रयोग रखना चाहिए, क्योंकि प्रोकैरियोटिक कोशिका में केवल एक ही आरंभन स्थल होता है, जिसको क्या कहते हैं? रेप्लिकेशन ओरिजिन साइट। प्रोकैरियोटिक में क्या होता है? प्रोकैरियोटिक में एक ही आरंभन स्थल होता है। क्या होता है? एक आरंभन स्थल, जिसको क्या कहते हैं? Replication origin site. Replication origin site.
जो कोशिका झिल्ली से जुड़ा रहता है। तो ये क्या रहता है? ये जो आरंभन स्थल होता है, किससे जुड़ा होता है? कोशिका झिल्ली से। तो ये कोशिका झिल्ली से जुड़ा हुआ होता है। इसे ओरिसी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं? ओ आर आई सी या ओरी सी कहते हैं। जबकि यूकैरियोटिक में बहुत सारे आरंभन स्थल होते हैं। जबकि बात करें हम यूकैरियोटिक कोशिका की तो यूकैरियोटिक में क्या होता है? यूकैरियोटिक में बहुत सारे समारंभन या आरंभन स्थल होते हैं, जिसके कारण यूकैरियोटिक में प्रतिकृति कई स्थानों से शुरू होती है। तो यूकैरियोटिक में क्या होती है? कई स्थानों से प्रकृति प्रतिकृति क्या हो सकती है? आरंभ होती है। क्या होती है? जो आरंभन स्थल होता है, ये क्या होती है? प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में क्या होती है? कई स्थानों पर होती है, जिससे क्या होता है? प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में आरंभन कई स्थानों से हो सकता है। अब यहाँ पे जो चौथा चरण आता है, इसका ये आता है डीएनए कुंडली का पृथक्करण। आरंभन स्थल के बाद क्या होता है? जो चौथा चरण आता है, वो होता है डीएनए कुंडली का पृथक्करण। तो यहाँ पर जो डीएनए की कुंडली होती है, क्योंकि डीएनए द्विकुंडलित संरचना होती है तो इसका क्या होता है यहाँ पे पृथक्करण। तो डीएनए को जो दोनों रज्जुक होते हैं, उनको पृथक करने के लिए हेलिकेज एंजाइम का प्रयोग किया जाता है। तो हेलिकेज एंजाइम होता है हेलिकेज एंजाइम। तो इस एंजाइम के द्वारा क्या किया जाता है, डीएनए के जो दोनों रज्जुक होते हैं, ये रज्जुक क्या किए जाते हैं, पृथक किए जाते हैं। रज्जुक को लड़ी, वलयक आदि भी कहा जाता है। तो जो ये रज्जुक होते हैं या स्ट्रैंड हो जाते हैं, इन स्ट्रैंडों को क्या कहा जाता है, लड़ी या वलयक। तो लड़ी या वलयक भी कहा जाता है। यहाँ क्या होता है, हेलिकेज आरंभन स्थल से जुड़कर दोनों रज्जुकों के क्षार युग्म के हाइड्रोजन बंध को तोड़कर दोनों रज्जुकों को अलग कर देता है। तो हेलिकेज जो है, ये हेलिकेज आरंभन स्थल से जुड़ जाता है और आरंभन स्थल से जुड़कर क्या कर देता है, जो दोनों रज्जुकों के क्षार युग्म के हाइड्रोजन होते हैं, क्षार युग्म के हाइड्रोजन, तो इन हाइड्रोजन बंधों को क्या कर देता है, ये इन बंधों को तोड़ देता है, जिससे क्या होते हैं, दोनों जो रज्जुक होते हैं, रज्जुक क्या हो जाते हैं, पृथकृत हो जाते हैं या आपस में मतलब अलग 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 हो जाते हैं। ऐसे एंजाइम को ओरिजिन बाइंडिंग प्रोटीन भी कहा जाता है। तो ऐसे एंजाइमों को क्या कहा जाता है, ओरिजिन Binding protein. Origin binding protein क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये क्या करता है, यहाँ पर रज्जु जो हेलिकेज एंजाइम क्या कर देता है, यहाँ पर आरंभन स्थल पर क्या होता है, जुड़ जाता है और क्षार युग्मों को हाइड्रोजन बंध तोड़ देता है। तो आरंभन स्तर पर जुड़ जाता है, इसलिए क्या कहा जाता है, इसको ओरिजिन बाइंडिंग प्रोटीन कहा जाता है। जब हेलिकेज दोनों रज्जुकों को अलग करने के बाद दोनों रज्जुओं की स्थिरता प्रदान करने तथा फिर से कुंडित होने से रोकने के लिए डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन क्या करती है, अलग हुए दोनों रज्जु के स्ट्रैंड से जुड़ जाती है। तो यहाँ क्या होता है, जब हेलिकेज दोनों रज्जुकों को अलग कर देता है या पृथक्कृत कर देता है, तो पृथक्कृत करने के बाद क्या होता है, स्थिरता प्रदान करने के लिए क्या होता है, जो डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन होती है ये अलग हुए दोनों रज्जु के स्ट्रैंड से क्या होती है, जुड़ जाती है। डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन क्या करती है, दोनों रज्जुकों से जुड़ जाती है। ये जो दोनों रज्जुक होते हैं इनसे क्या करती है, ये जुड़ जाती है। इस प्रोटीन को सिंगल स्ट्रैंडेड बाइंडिंग प्रोटीन या हेलिक्स स्थायी कारक प्रोटीन भी कहा जाता है। इस प्रोटीन को क्या कहा जाता है, डीएनए बाइंडिंग प्रोटीन को, जो क्या करती है, दोनों रज्जुकों के साथ क्या करती है, जुड़ जाती है। Single stranded bind protein, single stranded binding protein, या और क्या कहा जाता है, और कहा जाता है हेलिक्स स्टेब्लिशिंग प्रोटीन या हेलिक्स स्थायी कारक प्रोटीन या हेलिक्स स्थायी कारक प्रोटीन। तो ये क्या करती है, दोनों रज्जुकों से जुड़ जाती है उनको जोड़ने के लिए। अब यहाँ क्या होता है, डीएनए के दोनों पृथक रज्जुक वाई आकार की संरचना बनाते हैं। जो डीएनए के दोनों पृथक रज्जुक होते हैं, ये डीएनए के दोनों पृथक रज्जुक क्या करते हैं, वाई प्रकार की संरचना, वाई प्रकार की संरचना का निर्माण करते हैं, जिसे प्रतिकृति द्विशाखा कहते हैं। जिसे क्या कहते हैं, प्रतिकृति द्विशाखा, या इसको क्या कहते हैं, रेप्लिकेशन फॉर्क, या क्या कहते हैं, रेप्लिकेशन फॉर्क भी कहते हैं। अब इसमें जो पांचवा चरण आता है वो आता है नए डीएनए रज्जुक का संश्लेषण। तो जो नए डीएनए रज्जुक जुड़ते हैं उनका क्या होता है, यहाँ संश्लेषण होता है। क्या होता है, संश्लेषण। तो ये जो संश्लेषण होता है, डीएनए रज्जुक पर नए रज्जुक का निर्माण डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम द्वारा किया जाता है। तो जो डीएनए पर नए डीएनए स्ट्रैंड या जो पुराना डीएनए स्ट्रैंड होता है, इस पर जो नए डीएनए रज्जु का निर्माण होता है। क्या होता है? नए डीएनए रज्जु का निर्माण। ये किसके द्वारा होता है? ये डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम के द्वारा किया जाता है। किसके द्वारा? DNA polymerase. तो डीएनए पॉलीमरेज द्वारा क्या किया जाता है? पुराना जो डीएनए रज्जुक होता है, उस पर नए डीएनए रज्जु का निर्माण किया जाता है। लेकिन यहाँ क्या होता है? बहुलकीकरण की शुरुआत नहीं कर सकता, मतलब पॉलीमराइजेशन नहीं कर सकता, बहुलकीकरण नहीं कर सकता। क्या नहीं कर सकता यहाँ पे? पॉलीमराइजेशन नहीं कर सकता। इसलिए क्या होता है? डीएनए निर्भर आरएनए पॉलीमरेज के द्वारा 60 से 70 न्यूक्लियोटाइड युक्त छोटे पूरक लड़ी का निर्माण किया जाता है। इसलिए क्या होता है? जो डीएनए निर्भर आरएनए पॉलीमरेज होता है, डीएनए निर्भर आरएनए पॉलीमरेज, ये क्या करता है? इसके द्वारा 60 से 70 न्यूक्लियोटाइड युक्त छोटे पूरक लड़ी का निर्माण किया जाता है। इससे क्या होता है? 60 से 70 जो लड़ी या जिसको हम स्ट्रैंड भी कह सकते हैं या वलयन भी कह सकते हैं, उनका क्या करता है ये? ये निर्माण करता है डीएनए निर्भर आरएनए पॉलीमरेज, जिससे बहुलकीकरण की शुरुआत होती है। तो इसी के कारण क्या होती है यहाँ? बहुलकीकरण की शुरुआत। किसकी शुरुआत होती है? बहुलकीकरण की शुरुआत होती है। आरएनए प्राइमर बन, बनने के बाद क्या होता है? डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम इसके तीन सिरे से हाइड्रोक्सिल से नए डीएनटीपी या डीऑक्सी, क्या होगा ये? यहाँ पर क्या होगा कि आरएनए प्राइमर बनने के बाद क्या करता है? जब आरएनए के प्राइमर बनते हैं, इसमें क्या करता है? डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम, जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम होता है, ये इसके तीन सिरे से जुड़ जाता है। डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम इसके थ्री डेज एंड या तीन सिरे से जुड़ जाता है और हाइड्रोक्सिल से नए डीएनटीपी जोड़ देता है। जो हाइड्रोक्सिल होता है या OH ग्रुप होता है या क्या होता है? OH ग्रुप, इनसे क्या कर देता है? नए डीएनटीपी जोड़कर, नए डीएनटीपी जोड़ता है और क्या कर देता है? पाँच से तीन की दिशा में नए डीएनए का संश्लेषण करते हैं। फाइव डेज से क्या कर देता है? थ्री डेज दिशा में नए डीएनए का संश्लेषण। तो यहाँ पर क्या होता है? नए डीएनए का संश्लेषण होता है। डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम केवल पाँच से तीन दिशा में ही बहुलकीकरण करता है। तो जो पॉलीमराइजेशन होता है वो डीएनए जो पॉलीमरेज एंजाइम होता है ये क्या करता है? केवल पाँच डेज से तीन डेज दिशा में ही बहुलकीकरण करता है, तीन डेज से पाँच डेज में नहीं करेगा।
नहीं करेगा, ये याद रखना, ये इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ पे जो डीएनए पॉलीमरेज एंजाइम होता है, ये पाँच से तीन डेज़ में कार्य करता है। अब यहाँ क्या होता है कि जब डीएनए पॉलीमरेज केवल पाँच पाँच से तीन डेज़ तक ही क्या करता है, दिशा में कार्य करता है या बहुलकीकरण करता है तो जब क्या होता है, पाँच डेज़ से तीन डेज़ रज्जुक पर छोटे छोटे आरएनए प्राइमर, पाँच डेज़ से तीन डेज़ इस रज्जुक पर क्या होंगे, जब छोटे छोटे आरएनए प्राइमर, जो आरएनए प्राइमर होते हैं, इनका निर्माण होता है। क्या होता है? आरएनए प्राइमर का निर्माण होता है, जिससे तीन डे तीन डेज़ से क्या होता है, इससे क्या होता है, तीन डेज़ से फाइव डेज़ दिशा में असतत रज्जु का संश्लेषण होता है। तो इसका निर्माण कैसे होता है, आरएनए प्राइमर के जुड़ने से। किससे? फाइव डेज़ से थ्री डेज़ दिशावर्ती या बहुलकीकरण के द्वारा। तो यहाँ क्या होता है, फिर थ्री डेज़ से फाइव डेज़ का क्या हो जाता है, निर्माण हो जाता है या संश्लेषण हो जाता है, जो कि क्या होता है, असतत रज्जुक, जो क्या होता है, असतत रज्जुक होता है, या जिसको क्या कहते हैं, डिसकंटिन्यूअस, डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड। तो इसका निर्माण होता है, इस असतत डीएनए रज्जुक को ओकाजाकी खंड कहते हैं। तो ये जो डिसकंटिन्यूअस स्ट्रैंड होता है, इसी को क्या कहते हैं, ओकाजाकी खंड या ओकाजाकी फ्रेगमेंट भी कहा जाता है। ये ओकाजाकी खंड सिर्फ आरएनए प्राइमर के बने होते हैं, और ये जो ओकाजाकी खंड होते हैं ये किसके बने होते हैं, सिर्फ आरएनए प्राइमर के बने होते हैं। इस प्रकार क्या हो जाता है, यहाँ पे डीएनए का द्विकुंडलीकरण हो जाता है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें डाउटनट ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।